मेहनत का फल। एक छोटे से गाँव में एक किसान रहता था। उसका नाम रामू था। रामू बहुत मेहनती और ईमानदार था, लेकिन उसकी फसलें हमेशा अच्छी नहीं होती थीं। गाँव के दूसरे किसान मजे कर रहे थे, लेकिन रामू ने कभी हार नहीं मानी। एक दिन उसने सोचा कि उसे अपनी खेती के तरीके बदलने चाहिए। उसने कई किताबें पढ़ी और गाँव के बाहर जाकर अच्छे बीज खरीद कर लाया। उसने अपने खेत में नई तकनीक का इस्तेमाल किया और अपने काम में लगन से जुट गया। कुछ महीनों बाद उसकी मेहनत रंग लाए। उसकी फसल पहले से कहीं ज्यादा अच्छी हुई। गाँव के लोग उसकी सफलता को देखकर हैरान रह गए। रामू ने अपनी फसल को बाजार में बेचकर अच्छे दाम कमाए और अपने परिवार को खुशहाल जीवन दिया। रामू की कहानी यह सिखाती है कि मेहनत और लगन से किसी भी कठिनाई को पार किया जा सकता है। मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है।